तो देखो Free Fire में Headshot मारने के लिए Custom HUD एक बहुत बड़ा Role Play करता है और अगर आप Three Finger में Game Play करोगे तो आपका Headshot अलग ही Level लगेगा रुको रुको अगर आप एक Two Finger Player हो फिर भी यह वाला वीडियो देखो क्यूंकि Last में मैं आपको एक ऐसा Custom HUD दिखाऊंगा जिस पर आप Two Finger के साथ साथ Three Finger भी खेल सकते हो मतलब अगर आप Three Finger में Shift होना चाहते हो तो ये Custom HUD आपके लिए Best होने वाला है तो अभी मैं आपको Best Three Finger Custom HUD बना कर दिखा देता हूँ तो देखो सबसे पहले तो आपको Fire Button का Area में जितने भी बटन है सारे बटन को हटा देना है सिर्फ आपको इन दो चीजों को टच नहीं करना है इनको टच करोगे तो आपका Custom HUD बरबाद हो जाएगा और मैं इन बटन को कहां पर रख रहा हूँ और इनका Size कितना रख रहा हूँ अच्छे से देखना आपको Custom HUD बनाने में Easy होगा कब कंचे से पमेश कितना में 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 हो जाएगा तसना देखना एहा, होगा फबटन में को में में से जाएगे कितना डत्सवाम प Mär dieser कर रहा शाहँ अच्छे से इनका च समिजो्म झाल झाल तो देखो आपको 3 finger में fire button को हमेशा इस position में रखना है ये बात ध्यान में रखना और fire button का size को आप थोड़ा बड़ा भी रख सकते हो लाइक 40 to 45 तो ओके ये रहा आपका 3 finger custom HUD तो ये custom HUD आपको कैसा लगा comment करके जरूर बताना तो अभी मैं आपको वह वाला custom HUD बना कर दिखा देता हूं जिस पर आप 2 finger के साथ साथ 3 finger भी खेल सकते हो जब चूपल आपको वह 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 वा को हूए है झाप ये मैं आपको यह वहा है झाल झाल तो यह रहा आपका 2 finger plus 3 finger custom hud तो दोनों में से कौन सा custom hud आपको best लगा कमेंट में जरूर बताना और अगर आप एक 2 finger player हो तो आप यह वाला वीडियो को देख सकते हो इस वीडियो पर मैंने टॉप 3 2 finger custom hud दिखाया है इनने से किसी एक को आप यूज कर सकते हो तो क्लिक करो वीडियो देखो मिलते हैं next वीडियो पर